हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते, welcome back once again on my channel. कैसे हो आप लोगों का मेरे चैनल पर स्वागत है। आज मैं आपको बताऊंगी कि बालों में नारियल का तेल किस प्रकार से लगाना चाहिए जिसका ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा हो और आपके बालों का जो प्रॉब्लम है ख़ास तौर पे टूटने झड़ने का और जिसकी बालों की ग्रोथ नहीं होती है वो बहुत ही अच्छे से हो। तो क्या करना है दोस्तों, उसके लिए आपको पूरा वीडियो देखना है और जो भी बता रही हूँ उसको ज़रूर फॉलो कीजिए, बहुत ही जल्दी रिजल्ट मिलेगा आपको देखने को। तो आपको लेना है कोकोनट ऑयल। कोकोनट ऑयल यही वाला दोस्तों जो कि हर घर में होता है, ब्लू कलर का डब्बा आता है, पैरासूट का होता है और ये इससे बेस्ट कोकोनट ऑयल आज तक तो मैंने कोई देखा नहीं है दोस्तों। और भी बहुत सारे आते हैं मार्केट में, बहुत ही अच्छी अच्छी कंपनी का भी आता है, लेकिन ये जो है अक्सर हर घर में होता ही होता है। ब्लू कलर का ये बॉटल होता है, डब्बा होता है, ये इस तरीके का चौड़ा मुंह वाला भी आता है और थोड़ा सा लंबा वाला भी आता है। तो चौड़े वाले मुंह में क्या होता है, अगर ये सर्दियों के मौसम में जम भी जाए ना तो कोई दिक्कत नहीं है, उसको आराम से आप निकाल सकते हैं चम्मच की मदद से। तो इस तरीके से आपको तीन से चार चम्मच अपने बालों की लेंथ के हिसाब से ले लेना है नारियल का तेल। उसमें अगली सामग्री आपको ऐड करनी है एलोवेरा जेल। दोस्तों एलोवेरा जेल के फ़ायदे मैं अनगिनत बता दूंगी, बहुत सारे होते हैं। बालों को हर तरीके से फ़ायदा पहुंचाता है, रफ दो में बालों को सही करता है, बहुत ही सुंदर खूबसूरत बनाता है, बालों का टूटना झड़ना कम करता है, बालों की ग्रोथ में बहुत ही ज़्यादा हेल्प करता है, नेचुरल कंडीशनर का काम करता है। दोस्तों अगर आप एलोवेरा जेल अपने बालों में लगाते हैं ना तो बाहर से आपको किसी तरह का कोई जेल लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, बाहर से किसी तरह का कोई कंडीशनर लेने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। एलोवेरा जेल आपके बालों में एक अलग सा लेयर ऐड करता है जिससे आपके बालों में खोई हुई चमक वापस रहती है, बरकरार रहती है। बाल आपके बेहद खूबसूरत, बहुत ही ज़्यादा मुलायम, दोमुहे बाल बिल्कुल ख़त्म हो जाते हैं। दोस्तों आजमाया हुआ नुस्खा है, बहुत ही इजी से आप इसको यूज़ कर सकते हैं। तो मार्केट वाला भी फ्रेश एलोवेरा जेल जैसा लेना है आपको, बिल्कुल क्लियर और ट्रांसपेरेंट, जिसमें किस तरह का कोई मिलावट नहीं होना चाहिए, ना किसी तरह का इसमें कोई फ्रेगनेंस होना चाहिए और ना किसी तरह का कोई कलर ऐड होना चाहिए। ये वाला ही फ्रेश और अच्छा वाला होता है। और अगर आपके पास ये नहीं है तो आप फ्रेश एलोवेरा जेल जो ताज़ी होती है ना, टहनी वाला, वो वाला भी ले सकते हैं, उसकी जेल निकाल करके। तो जो भी आपके पास अवेलेबल है वो लीजिए, वो सबके फ़ायदे बराबर ही होंगे, सबके फ़ायदे अनगिनत ही होंगे। तो यहाँ पे एक चम्मच डेढ़ चम्मच अपने बालों की लेंथ के हिसाब से आपको प्योर एलोवेरा जेल लेना है और इसको डाल करके तेल में बहुत ही अच्छे से मिक्स करना है दोस्तों, काफ़ी बढ़िया तरीके से। अगली सामग्री आपको लेनी है विटामिन ई की कैप्सूल। दोस्तों विटामिन ई के अनगिनत फ़ायदे होते हैं हमारे बालों के लिए, हमारे स्किन के लिए काफ़ी अच्छा होता है विटामिन ई की कैप्सूल। अक्सर देखिएगा विटामिन ई जो है हर तेल में, हर ऑयल में, हर जो भी आप बालों का कोई भी शैम्पू वगैरह लगाते हैं उसमें विटामिन ई ज़रूर से ज़रूर होता है, क्योंकि विटामिन ई हमारे बालों को हर तरीके से फ़ायदा पहुंचाता है, बालों में नरिशमेंट बना के रखता है, बालों की ग्रोथ में सबसे ज़्यादा बहुत ही ज़्यादा हेल्प करता है, बालों की ग्रोथ को दोगुनी रफ्तार से बढ़ाता है ये विटामिन ई की कैप्सूल। अब दोस्तों विटामिन ई की कैप्सूल आपको कहाँ मिलेगी? किसी भी केमिस्ट वाले शॉप पे मिल जाएगी, ईजिली मिलता है।
ईवियन 400 इसका नाम होता है। आप इसको आराम से ले सकते हैं, घर पे आराम से रखिए। जब भी आप डीआईवाई इस तरीके के बनाते हैं, फेस वाला या फिर बालों वाला, उसमें आप यूज़ कर सकते हैं दोस्तों, बहुत ही बेनिफिट होगा। तो यहाँ पे एक कैप्सूल मैं जो है आज के डीआईवाई के लिए यूज़ करूँगी, क्योंकि एक बार के लिए यूज़ के लिए बना रही हूँ। तो अगर आप ज़्यादा टाइम के लिए बना रहे हैं तो ज़्यादा से ज़्यादा एलोवेरा जेल, ज़्यादा से ज़्यादा तेल और फिर विटामिन ई की भी ज़्यादा से ज़्यादा कैप्सूल को डाल करके मिला करके रख लीजिए और जब भी आपको टाइम मिले आप जो है तेल को आराम से लगा सकते हैं। तो कोकोनट ऑयल प्लेन लगाने की बजाय इस तरीके से जब आप उसका बहुत ही अच्छा नुस्खा बना करके लगाओगे बालों में ना, तो सभी चीज़ों का फ़ायदा पहुंचेगा। नारियल तेल का भी, एलोवेरा जेल का भी, विटामिन ई कैप्सूल का भी, सभी चीज़ें बहुत ही फ़ायदेमंद होती है और सभी के सभी बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होता है हमारे बालों की ग्रोथ में, बालों की नरिशमेंट में, बालों की खोई हुई चमक को वापस लाने में, दोमुहे बालों को ख़त्म करने में, बालों को सिल्की बनाने में दोस्तों बहुत ही अच्छा रिजल्ट देगा आपको। वीक में दो बार आपको इसको अच्छे से लगाना है पूरे बालों पे। और किस तरीके से लगाना है दोस्तों, बहुत ही अच्छे तरीके से, बिल्कुल भी ऐसा नहीं ऊपर ऊपर लगा लिया और बस अंदर लगा ही नहीं, नहीं डीप ऑयल करना है आपको। डीप ऑयलिंग जो होती है ना वैसा करना है, कम से कम वीक में दो बार करें दोस्तों। और एक बात मैं बताऊंगी, बालों का स्वस्थ होने के लिए बालों का क्लीन होना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, इसलिए वीक में दो बार आपको शैम्पू भी करने चाहिए ताकि आपके बालों की स्कैल्प साफ़ हो, क्लीन हो। जब आपके बालों की स्कैल्प साफ़ और क्लीन रहेगी तो किस तरह का कोई डैंड्रफ नहीं होगा, दो मुँहे बाल, बेरुखे बाल नहीं होंगे, किस तरह का कोई इचिंग नहीं होगी, बाल की जड़ें मजबूत रहेंगी दोस्तों। इस बात का आपको ध्यान रखना है कि कम से कम वीक में आपको दो बार अच्छे से शैम्पू करके, दो बार अच्छे से मसाज करते हुए ऑयल लगाना है, डीप ऑयल करना है। रातों में सोने के पहले कोशिश करें लगाने का और अगले दिन आप इसको शैम्पू करके हटा सकते हैं। और अगर आपके पास रात में टाइम नहीं है तो नहाने के दो घंटे पहले ज़रूर लगाएं, लगा करके दो घंटे रख रहने दें अपने बालों में और उसके बाद शैम्पू कीजिए। लगाना भी कैसे है डीप ऑयल करने के लिए, आपको अच्छे से लगाना है जड़ों में। उसके बाद कम से कम पंद्रह से बीस मिनट तक बालों को मसाज दे। बालों का मसाज जितने अच्छे से करिएगा बालों में पोषण पहुंचेगा तेल का और जो भी चीज़ आपने मिक्स किया है उसका, और बालों को बेहतरीन रिजल्ट मिलेगा दोस्तों। करके देखिए, आपको बेस्ट रिजल्ट मिलेगा देखने को। कुछ ही दिनों में आपके बालों की खोई हुई चमक अच्छी दिखेगी, सुंदर दिखेगी, बालों की ग्रोथ काफ़ी सुंदर दिखेगी और आपको बिल्कुल भी यकीन नहीं होगा आपके ऊपर कि आपके बाल इतने सुंदर हो चुके हैं। जी हाँ दोस्तों, वीडियो अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, कमेंट्स कीजिए और भी ऐसे वीडियोज़ देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। Thanks for watching.